परशुराम वीर्ता के साक्षात उधारन थे, परशुराम अपने माता-पिता के प्रती समर्पित थे, इसके बावजूद भी परशुराम ने अपनी माता का वद्ध कर दिया था, इसके पीछे क्या कारण था? आईए जानते हैं, इस वीडियो में परशुराम से संबंदित स्वागत है दोस्तों, आपका हमारे चनल समय चक्र में पुराणू के अनुसार परशुराम की माता रेणुका एक बार मिट्टी के घड़े को लेकर पानी भरने नधी किनारे गई हुई थी, किन्तु नधी किनारे कुछ देवताओं के आने से उन्हें आश्रम लोटने में देरी हो गई रिशी जमदगनी ने अपनी शक्ती से रेणुका की देर से आने का कारण जान लिया और वे उन पर अत्यधि क्रोधित हुए, उन्होंने क्रोध में आकर अपने सभी पुत्रों को बुलाकर अपनी माता का वद्ध करने की आग्या दे दी किन्तु रिशी के चारों पुत्रों ने अपनी माता की प्रती प्रेम भाव व्यक्त करते हुए, अपने पिता की आग्या को मानने से इनकार कर दिया इससे रिशी जमदगनी ने क्रोधवश अपने सभी पुत्रों को पत्थर बनने का श्राप दे दिया इसके बाद रिशी जमदगनी ने परशुराम को अपनी माता का वद्ध करने की आग्या दी परशुराम ने अपने पिता की आग्या का पालन करते हुए अपना अस्र फरसा यानि की पुलहाडी उठाई और अपनी माता रेणुका का वद्ध कर दिया इस पर जमदगनी अपने पुत्र परशुराम से खुश हुए और उन्होंने परशुराम से मन चाहा वर्दान मांगने को कहा परशुराम ने बड़ी ही चतुराई से अपनी माता रेणुका तथा अपने भाईयों को पुनहा जीवित करने का वर्दान मांग लिया उनकी पिता ने उनके वर्दान को पूर्ण करते हुए पत्नी रेणुका तथा चारों पुत्रों को फिर से जीवन प्रदान किया दर्शको इसके अलावा परशुराम से संबंदित एक और घटना बहुत ही प्रचलित है ये वो घटना है जब परशुराम ने तोड़ा था श्री गणेश का एक दान्त तो आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया था कहा जाता है कि एक बार परशुराम जी भगवान शिव से मिलने के लिए शिव धाम गए हुए थे जब परशुराम जी कैलाश पहुचे तो उस समय शंकर जी ध्यान में थे इसलिए श्री गणेश ने परशुराम जी को रोग दिया इस पर परशुराम जी इतना नाराज हो गए कि उन्होंने अपने फरसे से श्री गणेश पर वार कर दिया श्री गणेश जी ने इस बार को जेलने के लिए अपना दांट आके कर दिया और इस प्रकार उनका एक दांट तोड़ गया तभी से गणेश जी को एक दंथ भी कहा जाता है अब सवाल ये आता है कि क्या भगवान परशुराम जी अमर है? परशुराम वीर्था के साक्षात उधारंथे परशुराम के बारे में ये मानने था है कि वे त्रेता युक एवं द्वापर युक से अमर है हिंदू धर्म ग्रंथों में कुछ मापूर्शों को आज भी अमर माना जाता है इन में से एक भगवान परशुराम भी है ये भी कहा जाता है कि वे वर्तमान में भी कही पर तपस्या में लीन है कैसे बने राम से परशुराम परशुराम का मुख्य अस्त्र कुलहारी माना जाता है इसे फार्सा परशु भी कहा जाता है परशुराम ब्रामन कुल में जन्द में तो थे परंतु उनमें युद्ध आदी में अधिक रूची थी पुराणों के अनुसार बच्छमन में परशुराम जी को उनके माता पिता राम कहकर बुलाते थे बाद में जब वह बड़े हुए तो पिता जमदगनी ने उन्हें हिमाले जाकर भगवान शिर्व की आराधना करने को कहा पिता की आग्या मानकर राम जी ने ऐसा ही किया और वे वहाँ जाकर तप करने लगे उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर शिव भगवान ने उन्हें दर्शन दिये और शिव जी ने उन्हें वरदान मांगने को कहा तप परशुराम ने हाथ जोड़कर शिव जी की वंदना करते हुए शिव जी से दिव्य अस्त्र तथा युद्ध में निपुण होने की कला का वर मांगा शिव जी ने परशुराम को युद्ध कला में निपुणता का वरदान दिया शिवजी ने परशुराम को वर्दान देते हुए कहा कि परशुराम तुम्हारा जन्म धर्ती के राक्षसों का नाश करने के लिए हुआ है और इसलिए भगवान शिवजी ने परशुराम को देवताओं के सभी शत्रू, दैत्य, राक्षस तथा दानवों को मानने में सक्षम का वर्दान दिया था परशुराम ने शिवजी से प्राप्त शस्त्रों से असरों का विनाश किया राम के इस पराक्रम को देखकर भगवान शिवज ने उन्हें परशु नाम का एक शस्त्र दिया चूकि ये असर राम को बहुत प्रिय था इसलिए वे राम से परशुराम हो ग हमें आपके जवाब का इंतजार रहेगा